हेलो दोस्तों आप बड़ी मेहनत करके, बहुत पढ़ाई करके, बहुत रिसर्च करके आप ब्लॉक्स लिखते हैं, आप अपने कंटेंट्स देते हैं, लेकिन ज़रा सोचिए अगर कोई उसे चुरा ले आपके कंटेंट को और कहीं अपने लिए यूज़ करे, आपकी मेहनत पर पानी फिर जाएगा, तो आप चाहते हैं कि कोई भी आपका कंटेंट इस तरह से कॉपी करके, इस तरह से पेस्ट रना कर पाए, तो दोस्तों आपको करना क्या है, कुछ ट्रिक्स यूज़ करनी है, लाइक मैंने किया, आप देखिए, कोई हमारे इस पोस्ट को, हमारे ब्लॉग को नहीं चोरी कर पाएगा, कॉपी पेस्ट नहीं हो पा रहा है, तो गाइज इसके लिए करना क्या होगा, इसके लिए हमें इस सोर्स की, इस कोट्स की जरूरत रहेगी, तो मैंने ये कोट्स यहां पे दे दिया है, आपको केवल गम्प्यूटर में नोटपेट प बात कर लेते हैं, तो चलिए, ये तो मेरा दूसरा ब्लॉग है, ये कॉपी नहीं हो रहा है, पेस्ट नहीं हो रहा है, और ये वाला असानी से हो जा रहा है, तो मैं इसे एप चैंज करता हूँ, ठीक ना, अब दिखे आपको करना क्या है, आपको जाना है, ब्लॉगर पे, जाना है आपको, लियाउट पे, दिन यहाँ पे जाना है, एट गैजेट्स पे, आप यहाँ पे जाएंगे दोस्तों, तो आपके सामने ऑप्शन सा जाएंगे बहुत सारे, और यहाँ पे आपको चूज करना है, HTML जावा स्क्रिप्ट, यहाँ पे आप इस पे क्लिक करेंग लेकिन उससे पहले आपको करना क्या है, नोट पैट पे जाना है, जहाँ पे आपने टाइप किया है, यहाँ से आपको यह सोर्च को काफिवी कर लेना है, या फिर आप अपने से यहाँ भी टाइप कर सकते हैं, जैसा आपको सूटेबल लगे, आपको फिर से जाना है, सेम चुछ करना है एडगेजेट पर जाए और यहां पर आपका content है टाइटल देनी कोई जुरूत नहीं तो यहां पर जो आपका content है आप यहां पर जाके paste कर देजिए save कर देजिए दिन आपको करना क्या है वापसा कि refresh करिए F5 मैंने किया अभी तक देखिए copy हो रहा है अब देखिए copy नहीं हो रहा है कोई अब आपकी content को चोरी नहीं कर पाएगा उम्मीद है गाईज कि इस तरह से आप समझ पाए होंगे कि आपने content को कैसे save करना है secure करना है त थैंक्स लड़ गाईज